आज से दस साल पहले ये बहस हो सकते थी कि लोग कहते पानी तो पानी है एक पानी दूसरे पानी से अलग कैसे हो सकता है अगर पानी से सारी गंदगी निकाल दी जाएं तो हर पानी समान है आज से दस साल पहले ये बहस हो सकती थी लेकिन आज नहीं आधुनिक विज्ञान स्पष्ट शब्दों में कह रहा है कि जल किसके संपर्क में रहा है उसके आधार पर ये अलग तरह से पेश आता है ये एक स्थापित तथ्य है क्योंकि पानी की भी आदाश्ट होती है अब जहां तक गंगा जल की बात है इसके विशेष्टा ये है कि ये कुछ खास इलाकों से होकर बहता है कुछ खास हिस्सों से होकर बहता है जिनका प्रभाव इस जल पर पड़ता है और ये एक या दो पीडियों की बात नहीं है सैक्डो पीडियों से लोग उन इलाकों में आध्यात्मिक साधना करते रहे हैं वो इस जल के संपर्क में रहे हैं उनकी साधना का फल उस जल में मौजूद है सुंदरलाल बहुगुणा लोगों के सामने इसे साबित करते रहे और अपनी जान भी देती बतकिस्मती से कोई खास नतीजा नहीं निकला लेकिन गंगा नदी के किनारे रहने से ही उनकी अपनी सेहत में बहुत बड़ा बदलावा है अब क्या ये केवल भावना है? नहीं लेकिन साथ ही क्या गंगा में आज भी वही पानी है जो पहले हुआ करता था? नहीं, क्योंकि आज जो पानी आप पी रहे हैं उसे दो-तीन जगाओं पर बांधों से रोका जाता है और एक जगा पर तो बांध में बहुत देर तक रोका जाता है और फिर छोड़ा जाता है बतकिस्मती से अब इसमें वो बात नहीं रही ये एक चीज हमें नहीं करनी चाहिए थी अगर हमें बिजली चाहिए थी तो इसके कई दूसरे तरीके हैं ये एक चीज हमें नहीं करनी चाहिए थी, क्योंकि गंगा में एक विशेश गुण हुआ करता था। अब हमने हिमालय में गंगा के ऊपर एक बांध बना दिया है, जिसकी कोई ज़रूरत नहीं थी, बस थोड़ी सी बिजली बनाने के लिए। वैसे भी हिमालय से जो गाद या तलचट आता है, उसकी वज़े से कुछी समय में ये सारे बांध भर जाएंगे। शायद 25 से 50 गुना अधिक होता है, सिर्फ इस लिए, क्योंकि वो इलाका ही ऐसा है, तो मुझे लगता है कि ये शर्म की बात है, कि बिजली के लिए हमने गंगा पर बांध बना दिया, हम कई दूसरे तरीकों से भी बिजली पैदा कर सकते थे, ठीक है, लोगों को बिजली क हमने किया है, पर वो एक नदी जो इस देश की चेतना है, हम उसे तो अकेला छोड़ सकते थे, आज गंगा नदी में आने वाला ज्यादतर पानी सुरंगों से होकर गुजरता है, ये टर्बाइनों से होकर बाहर आ रहा है, इसलिए मैं दावय के साथ नहीं कह सकता कि इसमें वैसे ही गुण है, लेकिन फिर भी चाहे आप यकीन करें या ना करें, अगर आप पानी को छूते हैं, तो आप देखेंगे कि ये बहुत अलग है, क्योंकि मैंने हिमालय में लगातार 27 सालों तक ट्रेकिंग की है, हर साल मैं वापस जाता था, मैंने देखा कि बस एक ग्लास पानी पीने के बाद मुझे कुछ खाने की जरुरत नहीं होती थी, और मैं सारा दिन चलता रहता था, बस एक ग्लास पानी, आप भर पेट पानी पीजिए, और ये आपको उर्जा देता रहता है, ऐसा और कहीं नहीं होगा, अगर आप उपरी इलाकों में जाएं, अगर अच्छत तोर पर खास है, नीचे आने पर इन टर्बाइन वगरे की वज़े से पहले जैसा नहीं रहता, पर फिर भी उससे तो अलग ही होता है जैसा आप दूसरी जगह पाते हैं, तो ये भावात्मक पहलू नहीं, इसका एक वैग्यानिक आधार भी है, बतकिस्मती से हम स्वातावरन को बरकरार नहीं रख रहे हैं, हम उसे नश्ट कर रहे हैं और चाहते हैं कि पानी वैसा ही रहे, कुछ समय बाद ये ऐसा नहीं रहेगा